मंच पर भाषण दे रहे नेता पर तानी पिस्टल, किस्मत ने दिया साथ, बच गई जान। नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP live world और मैं हूं आपके साथ नैन्सी बाजपेई। हमारे हिंदुस्तान में एक कहावत है, जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, और ऐसा ही कुछ दक्षिण पूर्व यूरोप में स्थित बुल्गेरिया के एक नेता के साथ भी हुआ है। दरअसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि मंच पर मौजूद एक नेता भाषण दे रहा था, तभी एक शख्स हाथ में पिस्टल लेकर मंच पर चढ़ जाता है और उसे गोली मारने की कोशिश करता है। नेता की किस्मत अच्छी रहती है कि पिस्टल से फायर नहीं होती है। इसके बाद वहां मौजूद लोग हमलावर को पकड़ लेते हैं और उसकी जमकर धुनाई कर देते हैं। दरअसल ये वीडियो बुल्गेरिया का बताया जा रहा है। बुल्गेरिया के एक लीडर सैकड़ों लोगों के सामने मंच पर खड़े होकर भाषण दे रहे थे, तभी एक सूट पहना हुआ शख्स उनके पास आता है और कनपटी पर पिस्तौल तान देता है। पहली बार फायरिंग की कोशिश नाकाम हो जाती है, पिस्तौल जाम हो जाती है और गोली नहीं निकल पाती है। इसके बाद शख्स दोबारा गोली मारने की कोशिश करता है, लेकिन वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि जब गोली नहीं चल पाती है तो इतनी देर में वहां मौजूद सुरक्षाकर्मी हमलावर को दबोच लेते हैं। इसके बाद उसे नीचे गिराकर लात घूंसों से उसे खूब पीटा जाता है। इस दौरान नीचे बैठे कुछ लोग भी स्टेज की तरफ आते हैं और उसे पीटने लगते हैं। वहीं नेताजी को सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाता है। बता दें कि ये घटना साल 2013 के दौरान की है। इसका वीडियो 11 साल बाद दोबारा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, लेकिन इसकी वजह सामने नहीं आ पाई है। उस वक्त आरोपी ने पुलिस को बताया था कि वो नेता को जान से मारना नहीं चाहता था, उसने इसे महज एक स्टंट वीडियो बताया था। इसका मकसद किसी की हत्या करना नहीं था। बहरहाल 2013 के वायरल हो रहे इस वीडियो पर तरह तरह के कमेंट आ रहे हैं। एक यूजर लिखता है कि मौत को छूकर टक से वापस आना इसी को कहते हैं, तो वहीं दूसरा यूजर लिखता है कि मरने वालों से बचाने वाला बड़ा। एक अन्य यूजर ये भी लिखता है कि वाकई किस्मत ने साथ दिया, नहीं तो एक ही गोली में ढेर हो जाता। बहरहाल इस वीडियो में बस इतना ही। तमाम छोटे बड़े और चुनावी अपडेट जानने के लिए आप बने रहिए ABP live पर।